आज अपन दर्शन करने जा रहे हैं गोलासण के स्वयंभू प्रकट हनुमान बाबा के, जहां पर हर एक पूर्णिमा को भक्तों का भारी मेला लगता है और यूं कहिए कि यहां आने वाले हर भक्त की मुराद पूरी होती है। ये अपन पहुंच चुके हैं राजस्थान के जालोर जिले के सांचौर तहसील के पास में गोलासण गांव से मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है यह स्वयंभू भगवान बजरंगबली का हनुमान जी का मंदिर, जो गोलासण के धाम के नाम से पूरे क्षेत्र के अंदर विख्यात है। जैसा अपन जानते हैं, हनुमान जी के मंदिर के अंदर शनिवार मंगलवार भक्तों की भीड़ लगी रहती है, लेकिन ये ऐसा मंदिर है जहां हर दिन हजारों की संख्या के अंदर भक्त यहां दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं और पूर्णिमा के दिन तो यहां भारी मेला लगता है। यहां मंदिर के दोनों दिशाओं के अंदर बाजार सजे हुए हैं और आप यहाँ गाड़ियों की आवाजाही, हम भी एक सामान्य दिन दर्शन करने के लिए पहुँचे हैं, लेकिन इस स्थिति के अंदर भी आप देखिए कि यहाँ पर भक्तों का कितना जमावड़ा लगा रहता है। अपन मंदिर परिसर की ओर बढ़ते हैं। इससे पहले मैं इस मंदिर के विषय में हमारे साथी लोग जो दर्शन करने के लिए हमारे साथ में आए थे, मुकेश जी, गणपत सिंह जी, रामजीवन जी, मनसुख जी, मंदिर के विषय में चर्चा करते हुए इस मंदिर के विषय में एक द्वंत कथा है। ऐसा बताते हैं कि आज से सात सौ वर्ष पूर्व जब यहाँ पर एक बहुत घना जंगल था, एक ग्वाला इस जंगल के अंदर अपनी भेड़ बकरियां चरा रहा था। ऐसे समय में उसके सामने एक साधु के रूप में एक बुजुर्ग जो है संत प्रकट हुए और उन्होंने उस ग्वाला को दर्शन देकर के कहा कि यहाँ अभी एक भयंकर आवाज़ होगी, लेकिन तुम चिल्लाना मत, तुम बोलना मत। अभी आप देख रहे हैं एक सामान्य दिन होते हुए भी ये यहाँ का हवन कुंड है। यहाँ भक्त लोग जो आते हैं वो यहाँ पर नारियल की जोत करते हैं, बाबा के चरणों के अंदर अपनी भक्ति जो है श्रद्धा भाव से प्रकट करते हैं। और यहाँ पर देखिए इस सिंदूरी रंग के अंदर सजा हुआ पूरा का पूरा ये परिसर, जहाँ पर हनुमान जी के भक्त यहाँ पर अपने सिंदूरी रंग के वस्त्र, धागा वगैरह यहाँ बांध करके अपनी मन्नतें मांगते हैं। और ये मंदिर का मूल भाग जिसके दर्शन करने के लिए अपन धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। हमारे साथी लोग दर्शन करके बाहर आ रहे हैं। तो मैं बता रहा था कि उस ग्वाले को वो संत महात्मा दर्शन देकर के अंतर ध्यान हो गए और उसके बाद में कुछ देर के बाद में यहाँ एक भयंकर आवाज हुई और उस भयंकर आवाज के साथ में हनुमान जी धीरे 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 इस धरती के भीतर से स्वयं प्रकट होने लगे। लेकिन कहते हैं कि आवाज इतनी भयंकर थी कि उसके शोर की वजह से भेड़ बकरियां गायें सब इधर उधर भागने लगी। ग्वाला भी भयभीत हो गया, उसे ध्यान नहीं रहा और उसने उन गायों और बकरियों को रोकने के लिए आवाज लगाई और उस आवाज के साथ में ही हनुमान जी के अपन जो भी दर्शन कर रहे हैं, देखिए ये गर्भगृह, और यहां गर्भगृह के अंदर हनुमान जी देखिए जमीन के अंदर नीचे हैं। तो जितना भाग हनुमान जी का प्रकट हो गया ग्वाले की आवाज के साथ में ही उनका यह रूप यहीं पर स्थिर हो गया। यहां यह भी है कि इस मूर्ति के साथ साथ में एक कुई भी प्रकट हुई। आज ये भक्त लोग जो दर्शन करने के लिए आते हैं, हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाते हैं, दूर से ही सिंदूर चढ़ाया जाता है और ये सिंदूर सारा का सारा इस कुई के अंदर कहाँ अंतर ध्यान हो जाता है किसी को पता नहीं है। भक्तों ने इसके बारे में खूब पता लगाने का प्रयास किया, लेकिन इसकी गहराई का कोई पता नहीं लगा पाया। और ये हनुमान जी के यहाँ आने वाला हर भक्त जो श्रद्धा भाव से इनके दर्शन करता है, इनके चरणों में सिंदूर चढ़ाता है, अपना माथा टेक करके वंदन करता है, ये हनुमान जी उसकी मन्नत को पूरा करते हैं। और इसी वजह से इस सांचौर क्षेत्र के अंदर इस गोलासण हनुमान की अपनी ही महिमा है। बोलिए Bajrangbali hanuman ki जय।